नमस्कार मैं हूँ आपके साथ नमृता जहारखन में हिंसा थमने का नाम नहीं ले रही है राम नौमी पर बहुत हैरान परेशान कर देने वाली तस्वीरे सामने आई थी दरसल राम नौमी को लेकर जब शोभायात्रा निकल रही थी तो इस दौरान कुछ असमाजिक तत्वों ने शोभायात्रा पर पत्राव किया था आगजिनी करने की कोशिश की थी बवाल ऐसा बढ़ा जो अब तक शांत नहीं हुआ है एक बार फिर से बड़ी खबर जारखन के जमशेदपूर से सामने आई है बताई ये जा रहा है कि कते तोर पर एक धार्मिक जंडे का अपमान किया गया और उसके बाद जो बवाल मचा उससे हर कोई परेशान हो गया पुलिस को स्तिती कंट्रोल करने में काफी वक्त लग गया लेकिन खबर ये मिल रही है कि स्तिती को कंट्रोल कर लिया गया है बताते चले जमशेदपुर में एक बार फिर से हिंसा उस वक्त भड़क गई जब एक धार्मिक जंडे का कतित तोर पर अपमान हुआ और उसके बाद दो गुट आपस में भिड़ गए बताये जा रहा है कि उपद्रव्यों रे जम कर बवाल काटा पत्थर एक दूसरे को फैंके और जितना ज्यादा बवाल मचाये जा सकता था वो बवाल मचाने की कोशिश की गई माहौल में अशांती पहलाने की कोशिश की गई पुलिस की सुनने कोई लोग तयार नहीं थे जिसके बाद पुलिस ने फिर लाटी चार्ज किया जैसे तैसे इन उपद्रव्यों को रोका गया और उसके बाद अब बताए जा रहा है कि इन सब पर कड़ा एक्शन लिया जाएगा बताए तो ये भी जा रहा है कि पुलिस ने इन सबी को कंट्रोल करने के लिए आसू गैस के गोले भी दागे थे आपको बतादे पुलिस अदिक्षक प्रभात कुमार ने इस पूरे मामले पर जानकारी देते हुए कहा भीड को तितर बितर करने के लिए पुलिस को कर दी गई है और पूरे इलाका में फोर्स अभी गस्त कर रही है और अभी महाल एकदम तो ये जमशेत पूर से जो खबर निकल कर सामने आई उसने हर किसी को है और ये सोचने पर मजबूर किया कि जार्खन सरकार क्या कर रही है वो जमीनी स्तर पर उतर कर क्यों इस तरह के बवाल को रोकने में सफल हो रही है बहराल जो भी अपडेट इस मामले पर आएगा सबसे पहले आप तक पहुंचाएंगे आप इस खबर पर क्या राए रखते हैं कमेंट करके जरूर बताएं